नमस्कार दोस्तों, ट्रिकी Educational Academy में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम भौतिकी के महत्वपूर्ण टॉपिक ओम के नियम के बारे में चर्चा करेंगे, जो कक्षा दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं और कॉलेज लेवल तक में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो वीडियो को आपको शुरू से लास्ट तक देखना है, यह आपके पूरे समझ में आने वाला है। और जो स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो के नीचे दी गई लाल कलर की बटन को दबा दें, बगल के बेल आइकन घंटी भी बजा दें, जिससे ऐसी वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। तो शुरू करते हैं। ओम का नियम क्या कहता है? तो ओम के नियम की खोज सन 1828 ईस्वी में जी एस ओम ने किया था। इस नियम के अनुसार एक चालक की परिकल्पना कीजिए जिसमें धारा आई प्रवाहित हो रही है और मान लीजिए भी चालक के सिरों के मध्य विभवांतर है, तब ओम का कथन कहता है भी समानुपाती आई, अर्थात विभवांतर समानुपाती धारा आई। यहाँ भी क्या है? यहाँ भी को विभवांतर कहा गया है और आई को धारा कहा गया है, अर्थात धारा बढ़ेगी तो विभवांतर भी बढ़ेगा और धारा घटेगी तो विभवांतर भी घटेगा, अर्थात V equal to R I. यहाँ अनुपातिक स्थिरांक आर है। चालक का प्रतिरोध कहलाता है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम है। प्रतीक चिन्ह ओम के द्वारा डिनोट करते हैं। प्रतिरोध आर चालक के केवल पदार्थ पर ही नहीं बल्कि चालक के विस्तार पर भी निर्भर करता है। तो ये था ओम का नियम, बहुत ही आसान तरीके से समझाया गया है। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कोई सुझाव तो कमेंट करें। जय हिंद।